गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग Protypes के बारे में समझेंगे, प्रोटोटाइपल इनहेरिटेंस क्या होती है इसके बारे में समझेंगे, प्रोटोटाइप को किस तरह से सेट करना है और ये होता क्या है सबसे पहले ये समझेंगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started.
So guys अब हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रोटोटाइप के बारे में। मैं कहूँगा कि अब हम अच्छे से समझेंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्या होती है, ठीक है। पिछला वीडियो इंट्रोडक्शन था ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का, अभी हम एक्चुअल में समझेंगे कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को कैसे यूज़ करना है JavaScript के अंदर, और हम यूज़ भी करेंगे। और मैंने एक Repl भी बना ली है और यहाँ पर मैं कोड लिखने वाला हूँ स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर। आप लोगों को सबसे पहले Protypes के बारे में बताता हूँ। चैप्टर 11 के नोट्स अवेलेबल हैं, डाउनलोड कर लेना आप लोग। In programming we often take something and then extend it. For example we might want to create a user object और फिर उसी से हम लोग फिर एडमिन ऑब्जेक्ट बनाएं, और यूज़र ऑब्जेक्ट से जो कि बेस यूज़र ऑब्जेक्ट है उससे हम एक you know guest बनाएं और स्लाइटली मॉडिफाइड वेरिएंट्स बनाते रहें यूज़र के। तो ये सारे काम बहुत कॉमन होते हैं। आप लोगों ने अगर कोडिंग करी है तो आप लोगों को पता होगा, या अगर कोडिंग नहीं भी करी है यार तो आप लोगों को पता होगा यार ये बात कि यार हम एक टेम्पलेट को यूज़ करते हैं और उस टेम्पलेट को एक्सटेंड कर कर आके हम लोग नई नई चीज़ें बनाते रहते हैं, ठीक है। प्रोटोटाइप क्या होता है JavaScript के अंदर? JavaScript objects have a special property called prototype, ठीक है, that is either null और रेफरेंसेस अनदर ऑब्जेक्ट। इस बात का क्या मतलब है? क्या होता है कि JavaScript ऑब्जेक्ट में एक प्रोटोटाइप प्रॉपर्टी होती है। अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को इंस्पेक्ट करके दिखाऊं और मान लो मैं एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ और मैं उस ऑब्जेक्ट को यहाँ पर बनाऊंगा, मैं यहाँ पर मान लो लिखता हूँ let A is equal to और मैं लिखता हूँ नेम हैरी और मैं यहाँ पर लिखूँगा लैंग्वेज JavaScript, ठीक है। और मैं कुछ नहीं करने वाला ज़्यादा, कंसोल डॉट लॉग ए करूँगा जो कि एक बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, और इसको रीलोड करूँगा। और यहाँ पर console is not defined, what is this, okay. तो अभी थोड़ा टाइम ले रहा है ये सेव होने में। एक्चुअली मैंने बहुत ही क्विकली यहाँ पर टाइप करके और यहाँ पर रीलोड मार दिया। थोड़ा टाइम लगता है इसको सेव होने में, क्योंकि क्या हो रहा है कि Repl सर्वर पे जा रही है, सेव हो रहा है डेटा सर्वर पे Replit के, और फिर उसके बाद यहाँ से पुल कर रही है ये वाला पेज, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको प्रोटोटाइप दिख रहा होगा। प्रोटोटाइप में आपके पास कंस्ट्रक्टर है, हैज़ ओन प्रॉपर्टी है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको प्रोटोटाइप से मिल जाती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि मैं हैरी का, सॉरी ए का कंस्ट्रक्टर चला सकता हूँ, मैं ए पे टू स्ट्रिंग चला सकता हूँ क्योंकि ये उसके प्रोटोटाइप में है। तो मैं इस तरह से कर सकता हूँ ए डॉट टू स्ट्रिंग, ठीक है। मैं ये मेथड चला सकता हूँ ए डॉट वैल्यू ऑफ, ठीक है, ए डॉट वैल्यू ऑफ मैं चला सकता हूँ। इसका रिजल्ट क्या होगा उस पर मैं अभी नहीं आ रहा हूँ, बट मैं ये सारे मेथड्स चला सकता हूँ। क्या मैं इसके प्रोटोटाइप को चेंज कर सकता हूँ? डेफिनेटली यस, मैं इसके प्रोटोटाइप को चेंज कर सकता हूँ। JavaScript objects have a special property called prototype that is either null or references another object. एक दूसरा ऑब्जेक्ट बनाया और उसको हमने सेट कर दिया as a prototype. When we try to read a property from a prototype and it's missing, JavaScript automatically takes it from the prototype. ये from a object होगा। When we try to read a property from a object, from an object, और अगर वो मिसिंग है ऑब्जेक्ट में से तो JavaScript उसको प्रोटोटाइप में से ले लेता है। इसे प्रोटोटाइपल इनहेरिटेंस भी कहते हैं, ठीक है। तो क्या है ये प्रोटोटाइप, किस तरह से सेट करना है इसके बारे में जानते हैं। We can set prototype by setting underscore underscore proto underscore underscore, ठीक है। Now if we read a property from the object which is not in object and is present in the prototype, JavaScript will take it from the prototype.
ठीक है, बहुत ही सिंपल है। जैसे मान लो मैंने रन मेथड बनाया, वो प्रोटोटाइप में है और इसमें नहीं है तो ऑटोमेटिकली ले लिया जाएगा। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को क्या करता हूँ, लेट proto एक, एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ proto के नाम से, ठीक है, या पी के नाम से बनाता हूँ, कंफ्यूज नहीं करूँगा आप लोगों को, पी के नाम से बनाता हूँ ऑब्जेक्ट, ठीक है। इसमें मैं एम, रन को बना दूंगा एक मेथड, रन एक मेथड होगा, ठीक है, और ये मेथड क्या करेगा, अलर्ट करेगा रन, ठीक है, अलर्ट करेगा रन। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर ए डॉट रन करूँ तो क्या चलेगा? नहीं चलेगा यार, ठीक है, एरर देगा ये, कहेगा कि यार ए डॉट रन तो कुछ है ही नहीं, कैसे चला सकते हो आप ए डॉट रन। सेव नहीं हुई यार एप्पल में, थोड़ा टाइम लेता है सेव होने में। देखो A dot run is not a function, कह रहा है भाई ए डॉट रन कैसे चला दिया, ए डॉट रन क्या मतलब ए डॉट रन। लेकिन अगर मैं कह दूँ A dot underscore underscore proto underscore underscore is equal to P, और ये मैं पी को डिफाइन करने के बाद ही करता हूँ, ठीक है, जस्ट थोड़ा सा रीडेबल रहेगा कोड, ठीक है। मैं इसको सेव करूँगा और थोड़ा वेट करके रीलोड करूँगा, तो यहाँ पर आप देखो रन यहाँ पर लिख कर आ गया। तो कुल मिला के बात यह है कि आप लोग प्रोटोटाइप जो है वो सेट कर सकते हो किसी भी ऑब्जेक्ट की, यानी कि अगर आप चाहते हो कि कोई भी एक ऑब्जेक्ट है उसमें कुछ प्रॉपर्टीज़ एंड मेथड्स आ जाएँ, तो आप उसके प्रोटोटाइप में डाल के आप कह सकते हो ए का जो प्रोटोटाइप है वो ये कर दो। अच्छा, अगर मैं ये रन यहाँ पर डाल दूँ, अगर यहाँ भी रन होता और प्रोटोटाइप में भी होता, और मैं इसको सेल्फ रन कहूँ, अगर यहाँ भी होता प्रोटोटाइप में भी, पी में भी है और यहाँ भी होता, अगर इसके अपनी प्रॉपर्टी होती है तब क्या होता? तब मैं अगर इसको रिलोड करता तो क्या होता? मैं अगर इसको रिलोड करता तो सेल्फ रन चलता, लेकिन अगर सेल्फ रन नहीं जाएगा, यानी कि अगर उसको नहीं मिलेगा मेथड उस ऑब्जेक्ट में, तब वो जाएगा और चेक करेगा कि क्या ये मेथड कहाँ पर अवेलेबल है, क्या ये मेथड अवेलेबल है इसके प्रोटोटाइप में। अगर इसके प्रोटोटाइप में अवेलेबल है तब क्या किया जाएगा, तब उस मेथड को रन कर दिया जाएगा। I hope कि ये चीज़ सबको क्लियर हो गई। अब प्रोटोटाइप का भी प्रोटोटाइप हो सकता है, यानी कि मैं कुछ ऐसे भी कर सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ कि यार ये तो पी है, लेकिन पी का जो proto है वो मैं करना चाहता हूँ एक ऑब्जेक्ट, ठीक है, और वो ऑब्जेक्ट मैं यहाँ पर बना सकता हूँ और मैं कह सकता हूँ नेम, और यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ मान लो जैकी, ठीक है, मैंने यहाँ पर नेम जैकी कर दिया। अगर मैं कोशिश करूँ ए डॉट नेम को प्रिंट करने की, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ console dot log A dot name, ठीक है, मैं ए डॉट नेम, नेम एक मेथड नहीं है, प्रॉपर्टी है, तो इसलिए मैं इसको इस तरह से चलाऊँगा। अगर मैं ए डॉट नेम करने की कोशिश करूँ तो ये सेल्फ रन तो चल गया, लेकिन ए डॉट नेम को मैंने कंसोल लॉग, कंसोल लॉग नहीं किया, sorry, console dot log A dot name, और ये थोड़ा टाइम लेता है सेव होने में, और मैं दो तीन सेकंड्स के बाद ही इसको रन करूँगा। सेल्फ रन चला और इसके बाद यहाँ पर देखो हैरी आ गया। तो ये चीज़ कैसे काम करी, देखो मैंने जब ए का नेम रिक्वेस्ट किया, मैंने कहा ए का नेम मुझे चाहिए, तब हुआ क्या कि ये गया ए में ढूंढने के लिए नाम को, ए में इसको नहीं मिला नाम, ठीक है, तो इसने बोला यार यहाँ पे, सॉरी इसको ए में मिल गया यार नाम, यहाँ पर तो मैंने एक गड़बड़ कर दी, मैं एक काम करता हूँ, इसको नेम टू करता हूँ, ठीक है। नेम एक्चुअली ऑलरेडी था यहाँ पर, तो मैं नेम टू अगर इसको कर दूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी ये मुझे जैकी दिखा रहा है, ठीक है। तो क्या हुआ, ये ए में गया नेम ढूंढने, नेम नहीं मिला, नेम टू था, नेम नहीं मिला इसको, ठीक है। तो इसने ए के प्रोटोटाइप में ढूंढा, ए का प्रोटोटाइप क्या है, ए का प्रोटोटाइप पी है, तो पी यहाँ पर इसमें भी नहीं था नेम, इसने कहा इसके भी प्रोटोटाइप में ढूंढो, ठीक है। इसके प्रोटोटाइप में ढूंढने के लिए गए, ठीक है, P dot proto equals to name Jackie यहाँ पर मिल गया इसके प्रोटोटाइप में, तो ये यहाँ पे जिसके भी प्रोटोटाइप में मिल गया, एक पूरी चेन बन जाती है प्रोटोटाइप्स की, ठीक है। और जैसे जैसे आ, आप लोग कोई भी प्रॉपर्टी लिखोगे जब आप, तो प्रोटोटाइप जेएस, मैं बस एक इमेज ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि इस चेन को समझा दे। तो क्या होता है ना कि कुछ इस तरह की चेन बनती जाती है, एक का प्रोटोटाइप दूसरा, दूसरे का प्रोटोटाइप तीसरा, इस तरह की चेन जो है वो बनाई जा सकती है। देखो ये आ गया, ठीक है, इसका प्रोटोटाइप ये है, इसका प्रोटोटाइप ये है, इसका प्रोटोटाइप ऐसे चलता रहता है, ठीक है। आप कितने भी ऑब्जेक्ट्स दे सकते हो प्रोटोटाइप, ठीक है। अब क्या हुआ, जब ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आई तो लोग ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को, क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स को बनाने को प्रेफर करने लग गए, और ये चीज़ जो थी वो बहुत कम यूज़ में आती है। अगर मैं आप लोगों को पर्सनली बताऊं तो जब भी मैं यू आई यू एक्स पे काम करता हूं तो बहुत ही कम ऐसा होता है कि मैं इस तरह की चीज़ों को इस्तेमाल कर रहा हूँ, बट दिस एग्जिस्ट्स। और आपको बताना चाहता हूँ कि ये बहुत बढ़िया चीज़ है, आप लोग को काफ़ी काम आएगी। कभी-कभी आप लोग इस तरह की चीज़ों को मॉडल भी करेंगे, ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल ही यूज़लेस है, बट जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको आना चाहिए। तो ये नोट्स में मैंने लिखा हुआ है एक पेज प्रोटोटाइप्स के बारे में। आई होप कि आप लोग को मज़ा आया, आप लोगों को समझ में आया। अगर आप लोगों ने JavaScript की Playlist एक्सेस नहीं करी है अभी तक, इसको ज़रूर से एक्सेस करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.